हेलो फ्रेंड्स मैं गजनन आपके अपने यूट्यूब चैनल गजराज टेक में आप सभी का हरतिक स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि पोलिस और आर्मी भरती के लिए श्यामिना कैसे बढ़ाए और ग्राउंड की तैयरी कैसे करें तो चले शुरू क करते हैं वीडियो को अंतर तक देखें स्किप मत किजिए ताकि आपको कुछ समझ में आ सके हैं और दोस्तों भरती के लिए और नॉर्मली आर्मी भरती के लिए 16 मेटर का ग्राउंड होता है और से फिएफ के लिए और 5 किलमेटर रनिंग होती है तो उसके लिए दोस्तों आपको मिनिमाम 5 किलमेटर की रनिंग डेली करनी है रनिंग को करने का तरीका यह है कि शुरू शुरू में आप जैसे 5 किलमेटर रनिंग करेंगे शुरू में एक आदा किलमेटर जो है नॉर्मली आप बोड़ी को व द्याइब का रणिंग का स्टेप बढ़ा सकते हैं और दोस्तों ध्यान रहे कि रणिंग नॉर्मली मौर्णिंग में की जाए ताकि धिन बर हम ठके हो रहे ते कहीं काम करते हैं स्कूल को ले जाएंगे कई और काम करेंगे तो थोड़ा आदमी थोड़ा नर्वस हो जाता है य दोस्तों रणिंग करते समय ध्यान में रखने वाली बाते हैं उन्पे गोर कीजिए रणिंग करते समय हमेशा नाक से सास ली जाए मूग का इस्तमाल ना किया जाए मूग का इस्तमाल अगर करेंगे तो जल्दी सास फुलने लगती है और हम ठक जाते है इसलिए पोश्री कर कि सांस हमेशा नाक से ही ले और सेकंड पॉइंट है दोस्तों बॉड़ी वेट जो है आगे की दिरफ रखा जाए बॉड़ी वेट अगर हम आगे रखेंगे तो हमें रणिंग करने में आसानी होती है और हम बहुत बेटर तरीके से रणिंग कर सकते हैं नेक्ट पॉइंट है दोस्तों एड़ी जमिन पर गजोर से ना लगने पाए क्योंकि हमने देखा है कि वार जो हमारे दोस्त थे और रनिंग करते हैं तो उनका झोड़ी on our city-up का exercise करना है never लागाने है जिससे आपका पेट मजबुत होगा आपको runnin के लिए better उसका experience भी लेगा pumping exercise करे comping से 2 शोल्डर मजबुत होते हैं उससे आफो काफी फरक पड़ेगा उसके बात है side by side jump उसको हम jumping jacks भी बूलते है jumping jacks का आप practice करे उसका एक set निश्चित करे 10 set हो 20 set हो जो भी हो उसका एक daily का आपका एक limit बढ़ाती जाए उसके बाद आता है दोस्तो push up push up minimum 50 push up तो आपने लगाने ये लगाने उसके बाद आप daily उसके में बढ़ा उथरी कर सकते एक एक दो दो करके daily बढ़ा सकते है उससे भी आपको काफी आपका test regular बढ़ेगा shoulder आपके मजबूत होंगे stamina आपका बढ़ेगा back push up दोस्तो back push up आपका वहापे जो है CIPP की जो भरती होते paramilitary forces की उसमें आपको दोस्तो pull ups लगाने होते है minimum 10 pull ups लगाने होते है तो pull up लगाने के लिए आपको कही बंदे हमने देखे उनसे pull up लग नहीं पाते है जिसको हम chin up भी बोलते है तो chin up लगाने के लिए दोस्तो आपको करना है back push up का practice back push up exercise करने के लिए आप किसी bed का इस्तमाल कर सकते है chair table का इस्तमाल कर सकते है या कही कोई CD होगा उस CD का इस्तमाल कर सकते है उसका सहराले कि आप back push up लगाएंगे back push up लगाने से आपका जो है shoulder मजबूत होगा और आप उससे बहुती आसानी से पुलफ चिनफ लगा सकते है उसके बाद दोस्तों 100 मिटर शूट आप 100 मिटर शूट का भी practice कीजिए ताकि उससे भी आपका stamina काफी भड़ जाता है और खाने पिने की बात में दोस्तों करेंगे हम की रोज सबेरे चना वगरा काजू बदम थोड़ा सा चना एक कफ वगरा एक छोटा कटोरी चना भीगो के रखी रात में उसमें दो चार बदम दो चार किसमिस वगरा ढलके उसको भीगो दीजिए और सबेरे उसका बदम का जो छिलका है उसका उतर के खाना है उससे आपका स्टाइमिना भी बढ़ेगा आपका शेरिट भी तंदरुस्त रहेगा और आपको फिजिकल में उससे काफी सहाईता मिलेगी दोस्तो भरतिया तो निकलती रहती है आर्मी हो, सीएफ एफ हो जो भी भरतिया होती हो तो निकलती रहती, वैकेंसी निकलती रहती है लेकिन अगर हमारा प्रैक्टिस नहीं होगा हम फिजिकली फिट नहीं होगे हमने उसके लिए अगर कोई मेहनती नहीं किया है तो बरतिया रोजी निकले हमें क्या उससे कोई पाइदा नहीं होगा दोस्तो क्योंकि हमारा फिटी एगर हम नहीं है हमारा फ्रैक्टिस नहीं हुआ है तो हम वहाँ पर जाके करेंगे गया इसलिए दोस्तों पहले आपने आपको फिट कीजिए वैकेंसी चाहे जितनी भी हो आप उसका विचार मत कीजिए कि इतना वैकेंसी है इतने स्टूडन रहा होंग दोस्तों ग्राउंड के लिए आप हाई जम का भी प्रैक्टिस कीजिए हाई जम साड़े तिम फिट का हाई जम लगाना पड़ता है तो उसका प्रैक्टिस कीजिए जहाँ आपको सफिशेंट जगा मिलता है वहाँ पे आप उसका प्रैक्टिस कीजिए हाई जम का जाती कर सकते हैं एक ही ग्राउंड बनाईए और उसमें हाई जम का और लॉंग जम का प्रैक्टिस बनाईए हाई जम के लिए अगर आपको कुछ नहीं मिलता है तो आप दो बंबू की लखडिया भी खड़ी कर सकते हैं उसको नीचे घार दीजिए उसके ऊपर से कोई एक रस थोड़ा सा रसी बांद के उसका प्रैक्टिस कर सकते हैं मोडिफाइक करके आपनी यह नहीं सोचना है कि आर मेरे लिए कई ग्राउंड आसपास है नहीं मैं कहा प्रैक्टिस करूंगा क्या करूंगा तो दोस्तों सिंपल सी चीजी आप इसको कोई भी चीज आप दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शियर कीजिए और अभी तक आप लोग ने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किये है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकोन फ्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा आपक उसका नोटिफिकिशन मिल सके धन्यवाद